तो आज हम बताने जा रहे हैं कहानी Sardar Vallabhbhai Patel की। तो शुरू करते हैं। Sardar Vallabhbhai Patel का जन्म खेड़ा जिले के नाडियाड में हुआ था और उनका पालन पोषण गुजरात राज्य के ग्रामीण इलाकों में हुआ। वे एक सफल वकील थे। महात्मा गांधी के शुरुआती राजनीतिक लेफ्टिनेंटों में से एक। उन्होंने गुजरात के खेड़ा, बोरसाद और बारडोली के किसानों को ब्रिटिश राज के खिलाफ अहिंसक सविनय अवज्ञा में संगठित किया, जो गुजरात के सबसे प्रभावशाली नेताओं में से एक बन गए। उन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उनचासवां अध्यक्ष नियुक्त किया गया। Patel की अध्यक्षता में कांग्रेस द्वारा मौलिक अधिकार और आर्थिक नीति प्रस्ताव पारित किया गया था। कांग्रेस में उच्चतम स्तर पर Patel की स्थिति काफी हद तक 1934 के बाद से पार्टी संगठन में उनकी भूमिका से जुड़ी थी, जब कांग्रेस ने चुनावों का बहिष्कार छोड़ दिया। बॉम्बे के एक अपार्टमेंट में रहने के दौरान वे कांग्रेस के मुख्य धन उगाने वाले और इसके केंद्रीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष बन। Patel ने 7 अगस्त 1942 को बॉम्बे के गोवालिया टैंक में एकत्रित लाख से अधिक लोगों को संबोधित करते हुए एक शानदार भाषण दिया। इतिहासकारों का मानना है कि Patel के भाषण ने राष्ट्रवादियों को उत्साहित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो तब तक प्रस्तावित विद्रोह को लेकर संशय में थे। इस अवधि में Patel के संगठित कार्य को इतिहासकारों द्वारा पूरे भारत में विद्रोह की सफलता सुनिश्चित करने का श्रेय दिया जाता है। भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री के रूप में Patel ने पाकिस्तान से पंजाब और दिल्ली भागकर आए विभाजन शरणार्थियों के लिए राहत प्रयासों का आयोजन किया और शांति बहाल करने के लिए काम किया। उन प्रांतों के अलावा जो सीधे ब्रिटिश शासन के अधीन थे, लगभग 565 स्वशासित रियासतों को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 द्वारा ब्रिटिश आधिपत्य से मुक्त कर दिया गया था। Patel ने जवाहरलाल नेहरू और लुइस माउंटबेटन के साथ मिलकर लगभग हर रियासत को भारत में शामिल होने के लिए राजी किया। नए स्वतंत्र देश में राष्ट्रीय एकीकरण के लिए Patel की प्रतिबद्धता ने उन्हें भारत के लौह पुरुष की उपाधि दी। उन्हें आधुनिक अखिल भारतीय सेवा प्रणाली की स्थापना में अग्रणी भूमिका निभाने के लिए भारत के सिविल सेवकों के संरक्षक संत के रूप में भी याद किया जाता है। दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी।
जिसे भारत सरकार ने 420 मिलियन अमेरिकी डॉलर की लागत से बनवाया था, 31 अक्टूबर 2018 को उन्हें समर्पित की गई और इसकी ऊंचाई लगभग एक सौ बयासी मीटर पाँच सौ सत्तानवे फीट है। वल्लभ भाई झावेर भाई Patel झावेर भाई Patel और लाडबा के छह बच्चों में से एक का जन्म गुजरात के नाडियाड में हुआ था। उन्होंने वैष्णव धर्म का पालन किया और महाप्रभु वल्लभाचार्य के पुष्टिमार्ग संप्रदाय से संबंधित थे और वल्लभाचार्य के वंशज से दीक्षा ली थी। Patel की जन्मतिथि कभी आधिकारिक रूप से दर्ज नहीं की गई। Patel ने अपनी मैट्रिक परीक्षा के कागजात में इसे 31 अक्टूबर के रूप में दर्ज किया। वह पाटीदारों, विशेष रूप से मध्य गुजरात के लेवा Patel समुदाय से थे। हालाँकि उनकी प्रसिद्धि के बाद लेवा Patel और कड़वा पाटीदार दोनों ने उन्हें अपना होने का दावा किया है। Patel नाडियाड, पेटलाद और बोरसद के स्कूलों में पढ़ने के लिए यात्रा करते थे और अन्य लड़कों के साथ आत्मनिर्भर जीवन जीते थे। माना जाता है कि उन्होंने एक दृढ़ चरित्र का विकास किया था। एक लोकप्रिय किस्सा बताता है कि उन्होंने बिना किसी हिचकिचाहट के अपने दर्दनाक फोड़े को चीर दिया। यहाँ तक कि ऐसा करने वाला नाई कांप उठा। जब Patel ने अपेक्षाकृत देर से 22 वर्ष की आयु में मैट्रिकुलेशन पास किया, तो उनके बुजुर्ग उन्हें आम तौर पर एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति के रूप में मानते थे जो एक सामान्य नौकरी के लिए किस्मत में था। हालाँकि, Patel ने खुद एक वकील बनने के लिए पढ़ाई करने, काम करने और पैसे बचाने, इंग्लैंड की यात्रा करने और बैरिस्टर बनने की योजना बनाई थी। Patel ने अपने परिवार से दूर कई साल बिताए, अन्य वकीलों से उधार ली गई पुस्तकों से खुद का अध्ययन किया, दो साल के भीतर अपनी परीक्षाएँ पास की। कई सालों तक पैसे बचाने के दौरान Patel, जो अब एक वकील थे, ने एक उग्र और कुशल वकील के रूप में ख्याति अर्जित की। इस जोड़े को 1903 में एक बेटी, मणिबेन, और 1905 में एक बेटा, दह्याभाई हुआ। Patel ने गुजरात में फैले ब्यूबोनिक प्लेग से पीड़ित एक दोस्त की भी देखभाल की। जब Patel खुद इस बीमारी से पीड़ित हुए, तो उन्होंने तुरंत अपने परिवार को सुरक्षित स्थान पर भेज दिया, अपना घर छोड़ दिया और नाडियाड में एक अलग घर में चले गए। अन्य खातों के अनुसार, Patel ने यह समय एक जीर्णशीर्ण मंदिर में बिताया।
वहाँ वे धीरे धीरे ठीक हो गए। Patel ने करमसाद में अपने घर का वित्तीय बोझ उठाते हुए गोधरा, बोरसाद और आनंद में कानून का अभ्यास किया। Patel Edward Memorial High School, Borsad के पहले अध्यक्ष और संस्थापक थे, जिसे आज झावेर भाई दाजी भाई Patel हाई स्कूल के रूप में जाना जाता है। जब उन्होंने इंग्लैंड की अपनी यात्रा के लिए पर्याप्त बचत कर ली और पास और टिकट के लिए आवेदन किया, तो उन्हें उनके बड़े भाई विट्ठल भाई के घर पर वीजे Patel को संबोधित किया गया, जिनके नाम के शुरुआती अक्षर वल्लभ भाई के समान थे। एक बार इंग्लैंड में अध्ययन करने की इसी तरह की आशा को पोषित करने के बाद विट्ठल भाई ने अपने छोटे भाई को यह कहते हुए फटकार लगाई कि एक बड़े भाई का अपने छोटे भाई का अनुसरण करना अपमानजनक होगा। अपने परिवार के सम्मान की चिंताओं को ध्यान में रखते हुए Patel ने विट्ठल भाई को अपनी जगह जाने की अनुमति दी। 1909 में Patel की पत्नी झावेरबा को कैंसर की बड़ी सर्जरी के लिए बॉम्बे, वर्तमान मुंबई में अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उनकी तबीयत अचानक खराब हो गई और सफल आपातकालीन सर्जरी के बावजूद अस्पताल में उनकी मृत्यु हो गई। Patel को एक नोट दिया गया जिसमें उन्हें अपनी पत्नी की मृत्यु की सूचना दी गई थी क्योंकि वह अदालत में एक गवाह से जिरह कर रहे थे। गवाहों के अनुसार Patel ने नोट पढ़ा, उसे जेब में रख लिया और अपनी जिरह जारी रखी और केस जीत गए। कार्यवाही समाप्त होने के बाद ही उन्होंने दूसरों को यह खबर दी। Patel ने दोबारा शादी न करने का फैसला किया। उन्होंने अपने परिवार की मदद से अपने बच्चों की परवरिश की और उन्हें बॉम्बे के अंग्रेजी भाषा के स्कूलों में भेजा। 36 साल की उम्र में वे इंग्लैंड गए और लंदन के मिडिल टेंपल में दाखिला लिया। भारत लौटकर Patel अहमदाबाद में बस गए और शहर के सबसे सफल बैरिस्टर में से एक बन गए। यूरोपीय शैली के कपड़े पहनने और शहरी तौर तरीके अपनाने वाले वे एक कुशल ब्रिज खिलाड़ी बन गए। ब्रिज के खेल पर एक टेड वार्ता में 12 वर्षीय विश्व ब्रिज चैंपियन अंशुल भट्ट ने जेल में रहते हुए ब्रिज टेबल पर महात्मा गांधी और Sardar Patel के बीच बनी पौराणिक आजीवन साझेदारी के बारे में बात की। Patel ने अपने अभ्यास का विस्तार करने और बहुत धन संचय करने और अपने बच्चों को आधुनिक शिक्षा प्रदान करने की महत्वाकांक्षाओं का पोषण किया। उन्होंने अपने भाई विट्ठल भाई के साथ बॉम्बे प्रेसिडेंसी में राजनीति में प्रवेश का समर्थन करने के लिए एक समझौता किया था, जबकि Patel परिवार के लिए प्रदान करने के लिए अहमदाबाद में रहे।
सितंबर 1917 में Patel ने बोरसद में एक भाषण दिया, जिसमें उन्होंने देश भर के भारतीयों को ब्रिटेन से स्वराज की मांग करने वाली गांधी की याचिका पर हस्ताक्षर करने के लिए प्रोत्साहित किया। एक महीने बाद वह पहली बार गोधरा में गुजरात राजनीतिक सम्मेलन में गांधी से मिले। गांधी के प्रोत्साहन पर Patel गुजरात सभा के सचिव बने, एक सार्वजनिक निकाय जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गुजराती शाखा बन गई। Patel ने अब ऊर्जावान रूप से वेत भारतीयों की यूरोपीय लोगों के लिए मजबूर दास्ता के खिलाफ लड़ाई लड़ी और खेड़ा में प्लेग और अकाल के मद्देनजर राहत प्रयासों का आयोजन किया। खेड़ा के किसानों की कराधान से छूट की याचिका को ब्रिटिश अधिकारियों ने ठुकरा दिया था। गांधी ने वहां संघर्ष करने का समर्थन किया, लेकिन चंपारण में अपनी गतिविधियों के कारण वे स्वयं इसका नेतृत्व नहीं कर सके। हालांकि उनका निर्णय मौके पर ही लिया गया था, लेकिन बाद में Patel ने कहा कि उनकी इच्छा और प्रतिबद्धता गहन व्यक्तिगत चिंतन के बाद आई, क्योंकि उन्हें एहसास हुआ कि उन्हें अपने करियर और भौतिक महत्वाकांक्षाओं को छोड़ना होगा। कांग्रेस के स्वयंसेवकों नरहरि पारीख, मोहनलाल पंड्या और अब्बास तैयबजी के समर्थन से Patel के साथ Vallabhbhai Patel ने खेड़ा जिले में गांव दर गांव दौरा शुरू किया, शिकायतों का दस्तावेजीकरण किया और ग्रामीणों से करों का भुगतान करने से इनकार करके राज्यव्यापी विद्रोह के लिए उनका समर्थन मांगा। Patel ने संभावित कठिनाइयों पर बल दिया और लगभग हर गांव से उकसावे की प्रतिक्रिया के सामने पूर्ण एकता और अहिंसा की आवश्यकता पर जोर दिया। जब विद्रोह शुरू किया गया और कर राजस्व रोक दिया गया, तो सरकार ने संपत्ति जब्त करने के लिए पुलिस और धमकी दस्तों को भेजा, जिसमें खलिहान के जानवर और पूरे खेत जब्त करना शामिल था। Patel ने व्यक्तिगत गांवों के साथ काम करने के लिए स्वयंसेवकों का एक नेटवर्क बनाया, जिससे उन्हें कीमती सामान छिपाने और छापों से खुद को बचाने में मदद मिली। हजारों कार्यकर्ताओं और किसानों को गिरफ्तार किया गया, लेकिन Patel को नहीं। Patel गुजरातियों के नायक बनकर उभरे। 1920 में वे नवगठित गुजरात प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष चुने गए। वे 1945 तक इसके अध्यक्ष रहे। Patel ने गांधी के असहयोग आंदोलन का समर्थन किया और तीन लाख से अधिक सदस्यों की भर्ती करने और 1.5 मिलियन रुपए से अधिक की धनराशि जुटाने के लिए राज्य का दौरा किया। अहमदाबाद में होलिका दहन के आयोजन में मदद करते हुए, जिसमें ब्रिटिश सामान जलाए गए, Patel ने अपने सभी अंग्रेजी शैली के कपड़े फेंक दिए।
अपनी बेटी मणि और बेटे दहिया के साथ उन्होंने स्थानीय रूप से उत्पादित सूती कपड़े, खादी पहनना पूरी तरह से शुरू कर दिया। Patel ने चौरी चौरा की घटना के मद्देनजर गांधी के प्रतिरोध के विवादास्पद निलंबन का भी समर्थन किया। गुजरात में उन्होंने बाद के वर्षों में शराबबंदी, छुआछूत और जातिगत भेदभाव के खिलाफ और साथ ही महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए बड़े पैमाने पर काम किया। कांग्रेस में वे स्वराजवादी आलोचकों के खिलाफ गांधी के दृढ़ समर्थक थे। Patel 1922, 1924 और 1927 में अहमदाबाद के नगरपालिका अध्यक्ष चुने गए। उन्होंने राष्ट्रवादियों, ब्रिटिश नियंत्रण से स्वतंत्र, द्वारा स्थापित स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों की मान्यता और वेतन के लिए लड़ाई लड़ी और यहाँ तक कि संवेदनशील हिंदू मुस्लिम मुद्दों को भी उठाया। Patel ने 1927 की मूसलाधार बारिश के बाद राहत कार्यों का व्यक्तिगत रूप से नेतृत्व किया, जिससे शहर और खेड़ा जिले में बड़ी बाढ़ आई और जानमाल का भारी नुकसान हुआ। उन्होंने पूरे जिले में शरणार्थी केंद्र स्थापित किए, स्वयंसेवकों को संगठित किया और भोजन, दवाइयों और कपड़ों की आपूर्ति के साथ साथ सरकार और जनता से आपातकालीन निधि की व्यवस्था की। Patel के जीवित परिवार में मणिबेन Patel अपने पिता की मृत्यु के बाद अपना शेष जीवन बॉम्बे में एक फ्लैट में रहीं। वह अक्सर Sardar Patel मेमोरियल ट्रस्ट के काम का नेतृत्व करती थी, जो प्रतिष्ठित वार्षिक Sardar Patel मेमोरियल व्याख्यान और अन्य धर्मार्थ संगठनों का आयोजन करता है। दह्याभाई Patel एक व्यवसायी थे, जिन्हें 1960 के दशक में लोकसभा, भारतीय संसद के निचले सदन में सांसद के रूप में सेवा करने के लिए चुना गया था। 1991 में Patel को मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। 2014 में यह घोषणा की गई कि उनका जन्मदिन 31 अक्टूबर राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में जाना जाने वाला एक वार्षिक राष्ट्रीय उत्सव बन जाएगा। 2012 में Patel को आउटलुक India के महानतम भारतीय के सर्वेक्षण में तीसरा स्थान दिया गया था। करमसद में Patel का पारिवारिक घर उनकी याद में संरक्षित है। अहमदाबाद में Sardar Vallabhbhai Patel राष्ट्रीय स्मारक 1980 में मोती शाही महल में स्थापित किया गया था। इसमें एक संग्रहालय, चित्रों और ऐतिहासिक चित्रों की एक गैलरी और एक पुस्तकालय शामिल है, जिसमें Patel और उनके जीवन से जुड़े महत्वपूर्ण दस्तावेज और किताबें हैं। प्रदर्शनों में Patel के कई निजी सामान और उनके व्यक्तिगत और राजनीतिक जीवन के विभिन्न दौर के अवशेष शामिल हैं। भारत में कई सार्वजनिक संस्थानों का नाम Patel के नाम पर रखा गया है।
नर्मदा नदी घाटी में बांध, नहर और पनबिजली संयंत्र बनाने की एक बड़ी पहल, जिससे त्रिराज्य क्षेत्र को पीने का पानी और बिजली उपलब्ध कराई जा सके और कृषि उत्पादन को बढ़ाया जा सके, का नाम सरदार सरोवर रखा गया। सूरत में सरदार वल्लभ भाई राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, सरदार Patel विश्वविद्यालय, सरदार Patel हाई स्कूल और सरदार Patel विद्यालय और मेरठ, यूपी में Sardar Vallabhbhai Patel कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का नाम भी Patel के नाम पर रखा गया है। भारत की राष्ट्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी का नाम भी उनके नाम पर रखा गया है। अहमदाबाद के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम उनके नाम पर रखा गया है। अहमदाबाद के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, जिसे मोटेरा स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है, का नाम भी उनके नाम पर रखा गया है। स्थिति अगस्त में चरम पर पहुंच गई। संघर्ष के दौरान और उस क्षेत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जीत के बाद बारडोली की महिलाओं द्वारा Patel को पहली बार सरदार या प्रमुख के रूप में संदर्भित किया जाने लगा। सरदार Patel की अध्यक्षता में 1931 में कांग्रेस द्वारा मौलिक अधिकार और आर्थिक नीति प्रस्ताव पारित किया गया। जैसे ही गांधीजी दांडी नमक मार्च पर निकले, Patel को रास गांव में गिरफ्तार कर लिया गया और बिना गवाहों के उन पर मुकदमा चलाया गया। किसी वकील या पत्रकार को उपस्थित होने की अनुमति नहीं थी। Patel की गिरफ्तारी और उसके बाद गांधी जी की गिरफ्तारी से गुजरात में नमक सत्याग्रह बहुत तेज हो गया। गुजरात भर के जिलों में तब तक कर विरोधी विद्रोह शुरू हो गया जब तक Patel और गांधी जी को रिहा नहीं कर दिया गया। रिहा होने के बाद Patel ने अंतरिम कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य किया, लेकिन बॉम्बे में एक जुलूस का नेतृत्व करते समय उन्हें फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद Patel 1931 में कराची में कांग्रेस के सत्र के लिए अध्यक्ष चुने गए। यहाँ कांग्रेस ने समझौते की पुष्टि की और मौलिक अधिकारों और नागरिक स्वतंत्रता की रक्षा के लिए खुद को प्रतिबद्ध किया। लंदन में गोलमेज सम्मेलन की विफलता के बाद गांधी और Patel को जनवरी 1932 में गिरफ्तार कर लिया गया जब संघर्ष फिर से शुरू हुआ और यरवदा सेंट्रल जेल में कैद कर दिया गया। कारावास की इस अवधि के दौरान Patel और गांधी एक दूसरे के करीब आ गए और दोनों के बीच स्नेह, विश्वास और स्पष्टवादिता का घनिष्ठ बंधन विकसित हुआ। उनके आपसी रिश्ते को एक बड़े भाई गांधी और उनके छोटे भाई Patel के रूप में वर्णित किया जा सकता है।
गांधी के साथ बहस होने के बावजूद Patel ने उनकी प्रवृत्ति और नेतृत्व का सम्मान किया। जेल में दोनों ने राष्ट्रीय और सामाजिक मुद्दों पर चर्चा की, हिंदू महाकाव्य पढ़े और चुटकुले सुनाए। गांधी ने Patel को संस्कृत सिखाई। गांधी के सचिव महादेव देसाई ने गांधी और Patel के बीच बातचीत का विस्तृत रिकॉर्ड रखा। जब गांधी ने अछूतों के लिए आवंटित पृथक निर्वाचिका का विरोध करते हुए आमरण अनशन शुरू किया, बाद में Patel को नासिक की जेल में ले जाया गया और उन्होंने अपने भाई विट्ठल भाई के दाह संस्कार में शामिल होने के लिए संक्षिप्त रिहाई के ब्रिटिश प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया, जिनकी अक्टूबर 1933 में मृत्यु हो गई थी। उन्हें अंततः जुलाई 1934 में रिहा किया गया। कांग्रेस में सर्वोच्च स्तर पर Patel की स्थिति काफी हद तक 1934 के बाद से पार्टी संगठन में उनकी भूमिका से जुड़ी थी, जब कांग्रेस ने चुनावों का बहिष्कार छोड़ दिया था। बॉम्बे के एक अपार्टमेंट में स्थित वह कांग्रेस के मुख्य धन उगाने वाले और इसके केंद्रीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष बन गए, जिन्होंने नई दिल्ली में केंद्रीय विधानसभा के 1934 के चुनावों और 1936 के प्रांतीय चुनावों के लिए उम्मीदवारों के चयन और वित्तपोषण में अग्रणी भूमिका निभाई। धन इकट्ठा करने और उम्मीदवारों का चयन करने के अलावा उन्होंने मुद्दों और विरोधियों पर कांग्रेस का रुख भी निर्धारित किया। खुद के लिए एक सीट पर चुनाव नहीं लड़ने पर Patel ने प्रांतों और राष्ट्रीय स्तर पर चुने गए कांग्रेसियों का मार्गदर्शन किया। 1935 में Patel ने बवासीर की सर्जरी करवाई। फिर भी बारडोली में प्लेग के खिलाफ प्रयासों का निर्देशन जारी रखा और फिर उन्नीस सौ उनतालीस में जब गुजरात में सूखा पड़ा, Patel ने कांग्रेस मंत्रालयों का मार्गदर्शन किया, जिन्होंने पार्टी अनुशासन को बनाए रखने के उद्देश्य से भारत भर में सत्ता हासिल की थी। Patel को डर था कि ब्रिटिश सरकार निर्वाचित कांग्रेसियों के बीच संघर्ष पैदा करने के अवसरों का लाभ उठाएगी और वह नहीं चाहते थे कि पार्टी पूर्ण स्वतंत्रता के लक्ष्य से विचलित हो। Patel ने नेहरू के साथ टकराव किया। 1936 के कांग्रेस सत्र में समाजवाद को अपनाने की घोषणाओं का विरोध किया, जिसे उन्होंने स्वतंत्रता प्राप्त करने के मुख्य लक्ष्य से विचलन माना। 1938 में Patel ने तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस के गांधी के अहिंसक प्रतिरोध के सिद्धांतों से दूर जाने के प्रयासों का विरोध किया, लेकिन बोस के समर्थकों।
समाजवादियों और अन्य कांग्रेसियों की ओर से आलोचना की गई कि Patel स्वयं गांधी की सत्ता का बचाव करते हुए सत्तावादी तरीके से काम कर रहे थे। Patel के बड़े भाई विट्ठल भाई Patel का 22 अक्टूबर 1933 को जिनेवा में निधन हो गया। विट्ठल भाई और बोस यूरोप यात्रा के दौरान गांधीजी के नेतृत्व की कड़ी आलोचना करते रहे थे। अक्टूबर 1933 में जब विट्ठल भाई की मृत्यु हुई, तब तक बोस उनके प्राथमिक देखभालकर्ता बन चुके थे। अपनी मृत्युशैया पर उन्होंने एक तरह की वसीयत छोड़ी, जिसमें उन्होंने अपनी संपत्ति का तीन चौथाई हिस्सा बोस को दूसरे देशों में भारत के हित के प्रचार में इस्तेमाल करने के लिए दिया। जब Patel ने उस पत्र की प्रति देखी, जिसमें उनके भाई ने अपनी संपत्ति का अधिकांश हिस्सा बोस को दिया था, तो उन्होंने कई सवाल पूछे। उस पत्र को डॉक्टर द्वारा सत्यापित क्यों नहीं किया गया? क्या मूल कागजात को सुरक्षित रखा गया था? उस पत्र के सभी गवाह बंगाल के लोग क्यों थे और जिनेवा में मौजूद कई अन्य दिग्गज स्वतंत्रता कार्यकर्ता और कांग्रेस के समर्थक क्यों नहीं थे, जहां विट्ठल भाई की मृत्यु हुई थी? Patel को दस्तावेज पर हस्ताक्षर की सत्यता पर भी संदेह हो सकता था। मामला अदालत में गया और एक साल से ज्यादा चली कानूनी लड़ाई के बाद अदालतों ने फैसला सुनाया कि विट्ठल भाई की संपत्ति केवल उनके कानूनी उत्तराधिकारियों यानी उनके परिवार को ही विरासत में मिल सकती है। Patel ने तुरंत पैसे विट्ठल भाई मेमोरियल ट्रस्ट को सौंप दिए। द्वितीय विश्व युद्ध के फैलने पर Patel ने गांधी की सलाह के विपरीत केंद्रीय और प्रांतीय विधानसभाओं से कांग्रेस को वापस लेने के नेहरू के फैसले का समर्थन किया। साथ ही वरिष्ठ नेता चक्रवर्ती राजगोपालाचारी की पहल का भी समर्थन किया, जिसमें उन्होंने ब्रिटेन को कांग्रेस का पूरा समर्थन देने की पेशकश की थी, अगर वह युद्ध के अंत में भारतीय स्वतंत्रता का वादा करता है और तुरंत एक लोकतांत्रिक सरकार स्थापित करता है। गांधी ने युद्ध के अपने नैतिक विरोध के आधार पर ब्रिटेन का समर्थन करने से इनकार कर दिया था, जबकि सुभाष चंद्र बोस अंग्रेजों के उग्र विरोध में थे। ब्रिटिश सरकार ने राजगोपालाचारी की पहल को खारिज कर दिया और Patel ने फिर से गांधी के नेतृत्व को अपना लिया। उन्होंने गांधी के व्यक्तिगत अवज्ञा के आह्वान में भाग लिया और 1940 में गिरफ्तार हुए और नौ महीने तक जेल में रहे। उन्होंने 1942 में क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों का भी विरोध किया, जबकि नेहरू, राजगोपालाचारी और मौलाना आज़ाद ने शुरू में गांधी के सविनय अवज्ञा के एक व्यापक अभियान के प्रस्ताव की आलोचना की ताकि अंग्रेजों को भारतीय स्वतंत्रता देने के लिए मजबूर किया जा सके। Patel इसके सबसे प्रबल समर्थक थे।
यह तर्क देते हुए कि अंग्रेज भारत से पीछे हट जाएंगे जैसे उन्होंने सिंगापुर और बर्मा से किया था। Patel ने आग्रह किया कि अभियान बिना किसी देरी के शुरू हो, हालांकि यह महसूस करते हुए कि अंग्रेज तुरंत नहीं जाएंगे। Patel एक व्यापक विद्रोह के पक्ष में थे जो भारतीय लोगों को उत्साहित करेगा, जो युद्ध के प्रति अपनी प्रतिक्रिया में विभाजित थे। Patel के विचार में इस तरह का विद्रोह अंग्रेजों को यह स्वीकार करने के लिए मजबूर करेगा कि औपनिवेशिक शासन को जारी रखने के लिए भारत में कोई समर्थन नहीं है और इस तरह भारतीयों को सत्ता का हस्तांतरण तेज हो जाएगा। गांधी ने अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी पर सविनय अवज्ञा के व्यापक अभियान को मंजूरी देने के लिए जोरदार दबाव डाला और आईसीसी ने 7 अगस्त 1942 को अभियान को मंजूरी दे दी। हालांकि जेल में रहने के दौरान Patel का स्वास्थ्य खराब हो गया था, फिर भी उन्होंने पूरे भारत में बड़ी भीड़ के सामने भावनात्मक भाषण दिए, उनसे करों का भुगतान करने से इनकार करने और सविनय अवज्ञा, बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन और सभी नागरिक सेवाओं को बंद करने के लिए कहा। उन्होंने राष्ट्रीय नेताओं की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतियात के तौर पर धन जुटाया और कमान का दूसरा स्तर तैयार किया। Patel ने 7 अगस्त को बॉम्बे के गोवालिया टैंक में एकत्रित एक लाख से अधिक लोगों के सामने एक शानदार भाषण दिया। बर्मा के गवर्नर लंदन में शेखी बघारते हैं कि वे बर्मा को धूल में मिलाकर ही गए हैं। तो आप भारत से भी यही वादा करते हैं? आप अपने रेडियो प्रसारणों और समाचार पत्रों में जापान द्वारा बर्मा में स्थापित सरकार को कठपुतली सरकार कहते हैं। अब दिल्ली में कैसी सरकार है? जब फ्रांस नाजी हमले के सामने पराजित हुआ तो पूर्ण युद्ध के बीच में मी चर्चिल ने फ्रांसीसियों को इंग्लैंड के साथ मिल जाने का प्रस्ताव दिया। यह वास्तव में प्रेरित राजनेता का एक कदम था। लेकिन जब बात भारत की आती है, अरे नहीं, युद्ध के बीच में संवैधानिक परिवर्तन बिल्कुल अकल्पनीय। इस बार उद्देश्य जापानियों के आने से पहले भारत को मुक्त करना है और यदि वे आते हैं तो उनसे लड़ने के लिए तैयार रहना है। वे नेताओं को पकड़ लेंगे, सभी को पकड़ लेंगे। तब प्रत्येक भारतीय का कर्तव्य होगा कि वह अपना अधिकतम प्रयास करे, अहिंसा के भीतर। कोई भी स्रोत अप्रयुक्त नहीं छोड़ा जाना चाहिए। कोई भी हथियार अप्रयुक्त नहीं छोड़ा जाना चाहिए। यह जीवन का सबसे बड़ा अवसर होने जा रहा है। इतिहासकारों का मानना है कि Patel के भाषण ने राष्ट्रवादियों में जोश भरने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जो तब तक प्रस्तावित विद्रोह को लेकर संशय में थे। इस अवधि में Patel के आयोजन कार्य को इतिहासकारों द्वारा पूरे भारत में विद्रोह की सफलता सुनिश्चित करने का श्रेय दिया जाता है।
Patel को 9 अगस्त को गिरफ्तार किया गया और उन्हें पूरी कांग्रेस कार्य समिति के साथ 1942 से 1945 तक अहमदनगर के किले में कैद रखा गया। यहाँ उन्होंने कपड़ा काता, ब्रिज खेला, ढेर सारी किताबें पढ़ी, लंबी सैर की और बागवानी की बाहर से समाचार और घटनाक्रम की प्रतीक्षा करते हुए उन्होंने अपने सहयोगियों को भावनात्मक समर्थन भी प्रदान किया। उस वर्ष के अंत में महादेव देसाई और कस्तूरबा गांधी की मृत्यु की खबर से Patel बहुत दुखी हुए। लेकिन Patel ने अपनी बेटी को लिखे एक पत्र में भले ही अन्य राजनीतिक दलों ने संघर्ष का विरोध किया था और ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने कांग्रेस के अधिकांश नेताओं को कैद करके जवाब दिया था। भारत छोड़ो आंदोलन 1857 के बाद से अब तक का सबसे गंभीर विद्रोह था, जैसा कि वायसराय ने विंस्टन चर्चिल को केबल से बताया था। भारतीय शाही पुलिस के साथ हिंसक मुठभेड़ों में एक लाख से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया गया और कई प्रदर्शनकारियों की मौत हो गई। पूरे भारत में हड़तालें, विरोध प्रदर्शन और अन्य क्रांतिकारी गतिविधियां शुरू हो गई थी। जब Patel को 15 जून 1945 को रिहा किया गया तो उन्होंने महसूस किया कि ब्रिटिश सरकार भारत को सत्ता हस्तांतरित करने के प्रस्ताव तैयार कर रही थी। 1946 के भारतीय प्रांतीय चुनावों में कांग्रेस ने हिंदू मतदाताओं पर हावी होकर निर्वाचित सीटों का एक बड़ा हिस्सा जीता। हालांकि मोहम्मद अली जिन्ना के नेतृत्व वाली मुस्लिम लीग ने मुस्लिम मतदाताओं की सीटों का एक बड़ा हिस्सा जीता। लीग ने 1940 में पाकिस्तान की मांग करने का संकल्प लिया था, मुसलमानों के लिए एक स्वतंत्र राज्य, और कांग्रेस की कटु आलोचक थी। कांग्रेस ने सिंध, पंजाब और बंगाल को छोड़कर सभी प्रांतों में सरकारें बनाईं, जहां इसने अन्य दलों के साथ गठबंधन किया। मिशन योजना में लीग को दिया गया सांप्रदायिक वीटो भारत की प्रगति को हर स्तर पर अवरुद्ध कर देता। चाहे हम इसे पसंद करें या नहीं, पंजाब और बंगाल में वास्तविक पाकिस्तान पहले से ही मौजूद है। परिस्थितियों में मैं एक वास्तविक पाकिस्तान को प्राथमिकता दूंगा, जो लीग को अधिक जिम्मेदार बना सकता है। आज़ादी आ रही है। हमारे पास भारत का 75 से 80 प्रतिशत हिस्सा है, जिसे हम अपनी प्रतिभा से मजबूत बना सकते हैं। लीग देश के बाकी हिस्से का विकास कर सकती है। गांधी द्वारा योजना को अस्वीकार करने और कांग्रेस द्वारा अनुमोदित करने के बाद।
Patel ने विभाजन परिषद में भारत का प्रतिनिधित्व किया, जहां उन्होंने सार्वजनिक संपत्ति के विभाजन की देखरेख की और नेहरू के साथ भारतीय मंत्रिपरिषद का चयन किया। हालांकि, न तो Patel और न ही किसी अन्य भारतीय नेता ने विभाजन के साथ होने वाली तीव्र हिंसा और जनसंख्या स्थानांतरण की भविष्यवाणी की थी। Patel ने राहत और आपातकालीन आपूर्ति का आयोजन करने, शरणार्थी शिविरों की स्थापना करने और शांति को प्रोत्साहित करने के लिए पाकिस्तानी नेताओं के साथ सीमावर्ती क्षेत्रों का दौरा करने का बीड़ा उठाया। इन प्रयासों के बावजूद मरने वालों की संख्या पाँच लाख से एक मिलियन लोगों के बीच होने का अनुमान है। दोनों देशों में शरणार्थियों की अनुमानित संख्या पंद्रह मिलियन से अधिक है। इकसठ दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया दरगाह क्षेत्र का दौरा करते हुए, जहां दिल्ली के हजारों मुसलमानों को हमलों का डर था, उन्होंने दरगाह पर प्रार्थना की, लोगों से मुलाकात की और पुलिस की मौजूदगी को मजबूत किया। उन्होंने जवाबी हिंसा को रोकने के लिए पाकिस्तान में हिंदुओं और सिखों के खिलाफ अत्याचारों की प्रेस रिपोर्टों को दबा दिया। राजधानी में शरणार्थियों के लिए राहत प्रयासों को व्यवस्थित करने और व्यवस्था बहाल करने के लिए दिल्ली आपातकालीन समिति की स्थापना करते हुए Patel ने सार्वजनिक रूप से अधिकारियों को पक्षपात और उपेक्षा के खिलाफ चेतावनी दी। जब Patel को यह रिपोर्ट मिली कि सिखों के बड़े समूह पाकिस्तान जाने वाले मुस्लिम काफिले पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं, तो Patel जल्दी से अमृतसर पहुंचे और सिख और हिंदू नेताओं से मिले, यह तर्क देते हुए कि असहाय लोगों पर हमला करना कायरतापूर्ण और अपमानजनक है। Patel ने इस बात पर जोर दिया कि सिखों की कार्रवाई के परिणामस्वरूप पाकिस्तान में हिंदुओं और सिखों के खिलाफ और हमले होंगे। उन्होंने समुदाय के नेताओं को आश्वासन दिया कि यदि वे शांति और व्यवस्था स्थापित करने और मुसलमानों की सुरक्षा की गारंटी देने के लिए काम करते हैं, तो भारत सरकार पाकिस्तान की किसी भी विफलता पर जोरदार प्रतिक्रिया करेगी। इसके अतिरिक्त Patel ने लगभग दो लाख शरणार्थियों की विशाल भीड़ को संबोधित किया, जिन्होंने बैठकों के बाद उनकी कार को घेर लिया था। यहाँ, इसी शहर में, जलियांवाला बाग के रक्तपात में हिंदुओं, सिखों और मुसलमानों का खून मिला। मुझे यह सोचकर दुख होता है कि हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि कोई भी मुसलमान अमृतसर में नहीं जा सकता और कोई भी हिंदू या सिख लाहौर में रहने के बारे में सोच भी नहीं सकता। निर्दोष और रक्षाहीन पुरुषों, महिलाओं और बच्चों का कत्लेआम बहादुर पुरुषों को शोभा नहीं देता। मुझे पूरा यकीन है कि भारत का हित अपने सभी पुरुषों और महिलाओं को सीमा पार कराने और पूर्वी पंजाब से सभी मुसलमानों को बाहर भेजने में है। मैं आपके पास एक विशेष अपील लेकर आया हूँ।
शहर पार करने वाले मुस्लिम शरणार्थियों की सुरक्षा का वचन दें। कोई भी बाधा या रुकावट हमारे शरणार्थियों की दुर्दशा को और खराब कर देगी जो पहले से ही सहनशीलता के अद्भुत कारनामे कर रहे हैं। अगर हमें लड़ना है तो हमें साफ सुथरी लड़ाई लड़नी होगी। ऐसी लड़ाई के लिए उपयुक्त समय और परिस्थितियों का इंतजार करना चाहिए और आपको अपनी जमीन चुनने में सावधानी बरतनी चाहिए। शरणार्थियों के खिलाफ लड़ना कोई लड़ाई नहीं है। तीन महीने के लिए युद्धविराम हो, जिसमें दोनों पक्ष अपने शरणार्थियों का आदान प्रदान कर सकें। इस तरह के युद्धविराम की अनुमति युद्ध के कानूनों में भी है। आइए हम हमलों और जवाबी हमलों के इस दुष्चक्र को तोड़ने की पहल करें। एक हफ्ते तक हाथ थामे रहें और देखें कि क्या होता है। अपने स्वयंसेवकों की सेना के साथ शरणार्थियों के लिए रास्ता बनाएं और उन्हें शरणार्थियों को हमारी सीमा तक सुरक्षित पहुंचाने दें। समुदाय के नेताओं के साथ उनकी बातचीत और उनके भाषण के बाद मुस्लिम शरणार्थियों के खिलाफ कोई और हमला नहीं हुआ और जल्द ही पूरे क्षेत्र में व्यापक शांति और व्यवस्था फिर से स्थापित हो गई। हालांकि, भारत के अन्य हिस्सों से मुसलमानों को वापस भेजने की उनकी कथित इच्छा के लिए नेहरू, धर्मनिरपेक्ष मुसलमानों और गांधी ने Patel की आलोचना की, जबकि Patel ने इस तरह के आरोपों का जोरदार खंडन किया। मौलाना आज़ाद और अन्य धर्मनिरपेक्ष मुस्लिम नेताओं के साथ कटुता तब बढ़ गई जब Patel ने दिल्ली के सिख पुलिस कमिश्नर को बर्खास्त करने से इनकार कर दिया, जिन पर भेदभाव का आरोप लगाया गया था। हिंदू और सिख नेताओं ने Patel और अन्य नेताओं पर पाकिस्तान में उनके समुदायों पर हमलों के लिए पर्याप्त रूप से जवाबदेह नहीं होने का भी आरोप लगाया और मुस्लिम नेताओं ने पाकिस्तान जाने वाले मुसलमानों की ज़रूरतों की कथित उपेक्षा करने और आने वाले हिंदू और सिख शरणार्थियों के लिए संसाधनों को केंद्रित करने के लिए उनकी आलोचना की। पाकिस्तान जाने वाले मुसलमानों द्वारा खाली किए गए दिल्ली में घरों के आवंटन को लेकर Patel का नेहरू और आज़ाद से टकराव हुआ। नेहरू और आज़ाद उन्हें विस्थापित मुसलमानों के लिए आवंटित करना चाहते थे, जबकि Patel ने तर्क दिया कि धर्मनिरपेक्षता का दावा करने वाली किसी भी सरकार को इस तरह के बहिष्कार नहीं करने चाहिए। हालांकि, गांधी ने सार्वजनिक रूप से Patel का बचाव किया और सांप्रदायिक मुद्दों पर खुलकर बोलने और अव्यवस्था और हिंसा को रोकने के लिए निर्णायक और संसाधनपूर्ण तरीके से काम करने के लिए उन्हें व्यापक प्रशंसा और समर्थन मिला। प्रथम गृह मंत्री के रूप में Patel ने रियासतों को भारतीय संघ में शामिल करने में प्रमुख भूमिका निभाई। इस उपलब्धि ने स्वतंत्रता के बाद के युग में Patel की लोकप्रियता की आधारशिला रखी।
इस संबंध में उनकी तुलना ओटो वॉन बिस्मार्क से की जाती है, जिन्होंने 1871 में कई जर्मन राज्यों को एकीकृत किया था। तीन जून की योजना के तहत पाँच सौ पैंसठ से अधिक रियासतों को भारत या पाकिस्तान में शामिल होने या स्वतंत्रता चुनने का विकल्प दिया गया था। भारतीय राष्ट्रवादियों और जनता के बड़े हिस्से को डर था कि अगर ये राज्य शामिल नहीं हुए तो अधिकांश लोग और क्षेत्र विखंडित हो जाएँगे। कांग्रेस, साथ ही वरिष्ठ ब्रिटिश अधिकारियों ने भारतीय प्रभुत्व द्वारा रियासतों पर विजय प्राप्त करने के कार्य के लिए Patel को सबसे उपयुक्त व्यक्ति माना। गांधी ने Patel से कहा था, राज्यों की समस्या इतनी कठिन है कि आप अकेले ही इसे हल कर सकते हैं। Patel को एक ऐसे ईमानदार राजनेता के रूप में माना जाता था, जिसमें व्यावहारिक कौशल और एक स्मारकीय कार्य को पूरा करने का संकल्प था। उन्होंने वीपी मेनन, एक वरिष्ठ सिविल सेवक, जिनके साथ उन्होंने भारत के विभाजन पर काम किया था, को राज्य मंत्रालय के मुख्य सचिव के रूप में अपना दाहिना हाथ बनने के लिए कहा। 6 अगस्त 1947 को Patel ने राजकुमारों की पैरवी शुरू की, उन्हें भविष्य की सरकार के साथ बातचीत के लिए ग्रहणशील बनाने और संभावित संघर्षों को रोकने का प्रयास किया। Patel ने अधिकांश राजाओं को शामिल करने के लिए सामाजिक बैठकों और अनौपचारिक परिवेश का उपयोग किया। उन्हें दिल्ली में अपने घर पर दोपहर के भोजन और चाय के लिए आमंत्रित किया। इन बैठकों में Patel ने समझाया कि कांग्रेस और रियासतों के बीच कोई अंतर्निहित संघर्ष नहीं था। Patel ने भारत के राजाओं की देशभक्ति का आह्वान किया, उन्हें अपने राष्ट्र की स्वतंत्रता में शामिल होने और अपने लोगों के भविष्य की परवाह करने वाले जिम्मेदार शासकों के रूप में कार्य करने के लिए कहा। उन्होंने पाँच सौ पैंसठ राज्यों के राजकुमारों को भारतीय गणराज्य से स्वतंत्रता की असंभवता के बारे में समझाया, खासकर उनके विषयों के बढ़ते विरोध की उपस्थिति में। उन्होंने विलय के लिए अनुकूल शर्तों का प्रस्ताव रखा, जिसमें शासकों के वंशजों के लिए प्रिवी पर्स का निर्माण शामिल था। शासकों को देशभक्ति से काम करने के लिए प्रोत्साहित करते हुए Patel ने बल प्रयोग से इनकार नहीं किया। इस बात पर जोर देते हुए कि राजाओं को सद्भावनापूर्वक भारत में शामिल होना होगा, उन्होंने विलय के दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के लिए 15 अगस्त 1947 की समय सीमा तय की। तीन राज्यों को छोड़कर सभी ने स्वेच्छा से भारतीय संघ में विलय कर लिया।
केवल जम्मू और कश्मीर, जूनागढ़ और हैदराबाद ही उनके साथ नहीं आए। जूनागढ़ Patel के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण था, क्योंकि यह उनके गृह राज्य गुजरात में था। यह इसलिए भी महत्वपूर्ण था क्योंकि इस काठियावाड़ जिले में अत्यंत समृद्ध सोमनाथ मंदिर था, जिसे 11वीं शताब्दी में महमूद गजनवी ने लूटा था, जिसने मंदिर और इसकी मूर्तियों को क्षतिग्रस्त कर इसके पन्ने, हीरे और सोने सहित धन को लूट लिया था। सर शाह नवाज भुट्टो के दबाव में नवाब ने पाकिस्तान में विलय कर लिया था। हालांकि यह पाकिस्तान से काफ़ी दूर था और इसकी 80 परसेंट आबादी हिंदू थी। Patel ने कूटनीति के साथ बल का प्रयोग किया और मांग की कि पाकिस्तान विलय को रद्द करे और नवाब भारत में विलय कर ले। उन्होंने अपना संकल्प दिखाने के लिए जूनागढ़ की तीन रियासतों पर कब्जा करने के लिए सेना भेजी। व्यापक विरोध और एक नागरिक सरकार या आर्जी हुकूमत के गठन के बाद भुट्टो और नवाब दोनों कराची भाग गए। बाद में आयोजित जनमत संग्रह में भारत के साथ विलय के लिए निन्यानवे परसेंट मत मिले। जूनागढ़ के बहाउद्दीन कॉलेज में बाद के अधिग्रहण के बाद एक भाषण में Patel ने हैदराबाद पर अपनी तात्कालिकता की भावना पर जोर दिया, जिसे उन्होंने कश्मीर की तुलना में भारत के लिए अधिक महत्वपूर्ण माना। अगर हैदराबाद दीवार पर लिखी इबारत नहीं देखता तो उसका भी वही हाल होगा जो जूनागढ़ का हुआ। पाकिस्तान ने जूनागढ़ के खिलाफ कश्मीर को भड़काने की कोशिश की। जब हमने लोकतांत्रिक तरीके से समझौते का सवाल उठाया तो उन्होंने, पाकिस्तान ने, तुरंत हमसे कहा कि अगर हम कश्मीर पर यही नीति लागू करते हैं तो वे इस पर विचार करेंगे। हमारा जवाब था कि अगर वे हैदराबाद पर सहमत होते हैं तो हम कश्मीर पर सहमत होंगे। हैदराबाद रियासतों में सबसे बड़ी थी और इसमें वर्तमान तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र राज्यों के कुछ हिस्से शामिल थे। इसके शासक निज़ाम उस्मान अली खान एक मुसलमान थे, हालांकि इसके 80 परसेंट से अधिक लोग हिंदू थे। निज़ाम ने स्वतंत्रता या पाकिस्तान के साथ विलय की मांग की। निज़ाम के प्रति वफादार मुस्लिम सेना, जिसे कासिम रजवी के नेतृत्व में रजाकार कहा जाता था, ने निज़ाम पर भारत के खिलाफ डटे रहने का दबाव डाला, जबकि भारतीय धरती पर लोगों पर हमलों का आयोजन किया। भले ही लॉर्ड माउंटबेटन के युद्ध से बचने के हताश प्रयासों के कारण एक स्टैंडस्टिल समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे।
लेकिन निज़ाम ने सौदों को अस्वीकार कर दिया और अपनी स्थिति बदल दी। सात सितंबर को जवाहरलाल नेहरू ने निज़ाम को अल्टीमेटम दिया, जिसमें रजाकारों पर प्रतिबंध लगाने और भारतीय सैनिकों को सिकंदराबाद वापस करने की मांग की गई। पाकिस्तान के विदेश मंत्री मोहम्मद जफरुल्लाह खान ने भारत को इस अल्टीमेटम के खिलाफ चेतावनी दी। 11 सितंबर को जिन्ना की मृत्यु के बाद 13 सितंबर को हैदराबाद पर आक्रमण शुरू किया गया। रजाकारों की हार के बाद निज़ाम ने भारत में शामिल होने के लिए एक विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए। भारत के गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने नेहरू और Patel के साथ मिलकर त्रिमूर्ति का गठन किया, जिसने 1948 से 1950 तक भारत पर शासन किया। प्रधानमंत्री नेहरू जनता के बीच बेहद लोकप्रिय थे, लेकिन Patel को कांग्रेस के आम लोगों, राज्य के नेताओं और भारत के सिविल सेवकों की वफादारी और विश्वास प्राप्त था। Patel भारत की संविधान सभा में एक वरिष्ठ नेता थे और भारत के संविधान को आकार देने के लिए काफी हद तक जिम्मेदार थे। Patel अल्पसंख्यकों, आदिवासी और बहिष्कृत क्षेत्रों, मौलिक अधिकारों और प्रांतीय संविधानों के लिए जिम्मेदार समितियों के अध्यक्ष थे। Patel ने विधानसभा में प्रांतों के लिए एक मॉडल संविधान का संचालन किया, जिसमें राज्य के राज्यपाल के लिए सीमित शक्तियां थीं, जो राष्ट्रपति को सौंपेंगे। उन्होंने स्पष्ट किया कि राज्यपाल को ऐसी शक्ति का प्रयोग करने की अनुमति देने का इरादा नहीं था जो एक निर्वाचित सरकार को बाधित कर सकता था। उन्होंने अलग-अलग निर्वाचिकाओं और अल्पसंख्यकों के लिए सीटों के आरक्षण की अधिक शक्तिशाली मांग को समाप्त करने के लिए मुस्लिम नेताओं के साथ मिलकर काम किया। उनका हस्तक्षेप दो लेखों के पारित होने में महत्वपूर्ण था, जो सिविल सेवकों को राजनीतिक भागीदारी से बचाते थे और उनकी शर्तों और विशेषाधिकारों की गारंटी देते थे। उन्होंने भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा की स्थापना में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जब गुजराती किसानों का एक प्रतिनिधिमंडल उनके पास आया और बिचौलियों के झांसे में आए बिना अपने दूध के उत्पादन को बाजारों में भेजने में असमर्थता जताई, तो Patel ने उन्हें दूध के प्रसंस्करण और बिक्री को खुद ही व्यवस्थित करने के लिए प्रेरित किया और उन्हें कैरा जिला सहकारी दुग्ध उत्पादक संघ लिमिटेड बनाने के लिए निर्देशित किया, जो अमूल दूध उत्पाद ब्रांड से पहले था। Patel ने सौराष्ट्र में प्राचीन लेकिन जीर्णशीर्ण सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण का भी संकल्प लिया।
उन्होंने जीर्णोद्धार कार्य और एक सार्वजनिक ट्रस्ट के निर्माण की देखरेख की और काम पूरा होने पर मंदिर को समर्पित करने का संकल्प लिया। यह कार्य उनकी मृत्यु के बाद पूरा हुआ और मंदिर का उद्घाटन भारत के पहले राष्ट्रपति डॉ राजेंद्र प्रसाद ने किया, जब सितंबर 1947 में कश्मीर पर पाकिस्तानी आक्रमण शुरू हुआ। तो Patel तुरंत कश्मीर में सेना भेजना चाहते थे। लेकिन नेहरू और माउंटबेटन से सहमत होकर उन्होंने तब तक इंतजार किया जब तक कि कश्मीर के सम्राट भारत में शामिल नहीं हो गए। Patel ने तब श्रीनगर और बारामुल्ला दर्रे को सुरक्षित करने के लिए भारत के सैन्य अभियानों की देखरेख की और सेनाओं ने आक्रमणकारियों से बहुत सारे क्षेत्र वापस ले लिए। Patel ने रक्षा मंत्री बलदेव सिंह के साथ मिलकर पूरे सैन्य प्रयास का प्रबंधन किया। भारत के विभिन्न हिस्सों से सैनिकों को कश्मीर भेजने की व्यवस्था की और श्रीनगर को पठानकोट से जोड़ने वाली एक प्रमुख सैन्य सड़क को छह महीने में बनाया। Patel ने नेहरू को संयुक्त राष्ट्र में मध्यस्थता के लिए जाने के खिलाफ दृढ़ता से सलाह दी। इस बात पर जोर देते हुए कि पाकिस्तान ने आक्रमण का समर्थन करके गलत किया था और भारत में विलय वैध था। वह द्विपक्षीय मामले में विदेशी हस्तक्षेप नहीं चाहते थे। Patel कैबिनेट ने उनकी बात को मंजूरी दे दी थी, लेकिन जब गांधी को डर था कि प्रतिद्वंद्विता और सांप्रदायिक हिंसा बढ़ सकती है, तो यह बात पलट गई और रिहाई के लिए आमरण अनशन पर बैठ गए। Patel हालांकि गांधी से अलग नहीं थे, लेकिन अपनी सलाह को खारिज किए जाने और कैबिनेट के फैसले से बहुत दुखी थे। उन्नीस सौ उनचास में एक संकट उत्पन्न हुआ जब पूर्वी पाकिस्तान से पश्चिम बंगाल, असम और त्रिपुरा में प्रवेश करने वाले हिंदू शरणार्थियों की संख्या आठ लाख से अधिक हो गई। कई मामलों में शरणार्थियों को पाकिस्तानी अधिकारियों द्वारा जबरन निकाला जा रहा था और वे धमकी और हिंसा के शिकार थे। नेहरू ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री लियाकत अली खान को शांतिपूर्ण समाधान खोजने के लिए आमंत्रित किया। अपने विरोध के बावजूद Patel ने अनिच्छा से खान से मुलाकात की और इस मामले पर चर्चा की। Patel ने नेहरू की एक समझौते पर हस्ताक्षर करने की योजना की कड़ी आलोचना की, जो दोनों देशों में अल्पसंख्यक आयोग बनाएगा और भारत और पाकिस्तान दोनों एक दूसरे के अल्पसंख्यकों की रक्षा के लिए प्रतिबद्धता का वचन देंगे। दो बंगाली मंत्रियों श्यामा प्रसाद मुखर्जी और केसी नियोगी ने इस्तीफा दे दिया।
और पाकिस्तान को खुश करने के आरोप में नेहरू की पश्चिम बंगाल में तीखी आलोचना हुई। उन्होंने संसद के सदस्यों और पश्चिम बंगाल के लोगों के सामने भावनात्मक भाषण दिए और कांग्रेसियों, हिंदुओं, मुसलमानों और अन्य सार्वजनिक हित समूहों के दर्जनों प्रतिनिधिमंडलों से बात की और उन्हें शांति के लिए अंतिम प्रयास करने के लिए राजी किया। अप्रैल 2015 में भारत सरकार ने निगरानी रिपोर्टों को सार्वजनिक किया, जिसमें बताया गया था कि गृह मंत्री रहते हुए Patel और नेहरू सुभाष चंद्र बोस के परिवार पर कथित सरकारी अधिकृत जासूसी में शामिल अधिकारियों में से थे। उन्होंने अखिल भारतीय सेवाओं के निर्माण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसे उन्होंने देश का स्टील फ्रेम बताया। इन सेवाओं के परिवीक्षार्थियों को अपने संबोधन में उन्होंने उन्हें दिन प्रतिदिन के प्रशासन में सेवा की भावना से निर्देशित होने के लिए कहा। उन्होंने उन्हें याद दिलाया कि आईसीएस अब न तो शाही है, न ही नागरिक है और न ही स्वतंत्रता के बाद सेवा की किसी भी भावना से ओतप्रोत है। परिवीक्षार्थियों को प्रशासन की अत्यधिक निष्पक्षता और भ्रष्टाचार रहितता बनाए रखने का उनका आह्वान आज भी उतना ही प्रासंगिक है जितना तब था। एक सिविल सेवक राजनीति में भाग नहीं ले सकता है और न ही उसे ऐसा करना चाहिए। न ही उसे सांप्रदायिक झगड़ों में खुद को शामिल करना चाहिए। इनमें से किसी भी मामले में सत्य के मार्ग से हटना सार्वजनिक सेवा को नीचा दिखाना और उसकी गरिमा को कम करना है। उन्होंने 21 अप्रैल 1947 को उन्हें सावधान किया था। स्वतंत्रता के बाद के भारत में किसी और से ज्यादा उन्होंने महसूस किया कि देश के प्रशासन में सिविल सेवाओं की महत्वपूर्ण भूमिका है, न केवल कानून और व्यवस्था बनाए रखने में, बल्कि समाज को जोड़ने वाली संस्थाओं को चलाने में भी अपने किसी भी समकालीन से ज्यादा वे एक मजबूत, स्थिर प्रशासनिक ढांचे की जरूरतों से वाकिफ थे, जो एक कार्यशील राजनीति की धुरी है। वर्तमान अखिल भारतीय प्रशासनिक सेवाओं की उत्पत्ति इस व्यक्ति की दूरदर्शिता के कारण हुई है और इसलिए उन्हें आधुनिक अखिल भारतीय सेवाओं का जनक माना जाता है। Patel गांधी के प्रति बेहद वफादार थे और वह और नेहरू दोनों विवादों के निपटारे के लिए उन पर निर्भर रहते थे। हालाँकि, नेहरू और Patel राष्ट्रीय मुद्दों पर भिड़ गए जब नेहरू ने कश्मीर नीति पर नियंत्रण का दावा किया तो Patel ने नेहरू द्वारा अपने गृह मंत्रालय के अधिकारियों को दरकिनार करने पर आपत्ति जताई। राज्यों के एकीकरण के संबंध में Patel के निर्णय लेने से नेहरू नाराज थे। उन्होंने न तो उनसे और न ही मंत्रिमंडल से परामर्श किया था। Patel ने गांधी से सेवा करने के अपने दायित्व से मुक्त करने के लिए कहा। उनका मानना था कि एक खुली राजनीतिक लड़ाई भारत को नुकसान पहुंचाएगी।
बहुत व्यक्तिगत विचार विमर्श के बाद और Patel की भविष्यवाणी के विपरीत, गांधी ने 30 जनवरी 1948 को Patel से सरकार नहीं छोड़ने के लिए कहा। गांधी के अनुसार, एक स्वतंत्र भारत को Patel और नेहरू दोनों की जरूरत थी। Patel गांधी के साथ निजी तौर पर बात करने वाले अंतिम व्यक्ति थे, जिनकी Patel के जाने के कुछ ही मिनटों बाद हत्या कर दी गई थी। गांधी की मृत्यु के दो महीने के भीतर Patel को एक बड़ा दिल का दौरा पड़ा। उनकी बेटी, उनके सचिव और एक नर्स की समय पर कार्रवाई ने Patel की जान बचाई। बाद में बोलते हुए Patel ने इस हमले को गांधी की मृत्यु के कारण दबे हुए दुख के कारण बताया। मीडिया और अन्य राजनेताओं की ओर से आलोचना हुई कि Patel का गृह मंत्रालय गांधी की रक्षा करने में विफल रहा है। भावनात्मक रूप से थके हुए Patel ने इस्तीफे का एक पत्र प्रस्तुत किया, जिसमें सरकार छोड़ने की पेशकश की गई थी। Patel के सचिव ने उन्हें पत्र को वापस लेने के लिए राजी किया। इसे Patel के राजनीतिक दुश्मनों और भारत में राजनीतिक संघर्ष के लिए चारा के रूप में देखा। हालाँकि, नेहरू ने Patel को एक पत्र भेजा, जिसमें व्यक्तिगत मतभेदों या Patel को हटाने की इच्छा के किसी भी सवाल को खारिज कर दिया गया। उन्होंने Patel को स्वतंत्रता संग्राम में उनकी 30 साल की साझेदारी की याद दिलाई और कहा कि गांधी की मृत्यु के बाद उनके लिए झगड़ा करना विशेष रूप से गलत था। नेहरू, राजगोपालाचारी और अन्य कांग्रेसियों ने सार्वजनिक रूप से Patel का बचाव किया। भावुक होकर Patel ने सार्वजनिक रूप से नेहरू के नेतृत्व का समर्थन किया और मतभेद के किसी भी सुझाव का खंडन किया। नेहरू ने Patel को रियासतों को भारत में एकीकृत करने की पूरी छूट दी। हालाँकि दोनों ने संयुक्त नेतृत्व और कांग्रेस पार्टी के मामलों में हस्तक्षेप न करने के लिए खुद को प्रतिबद्ध किया, लेकिन कभी-कभी वे नीतिगत मामलों में एक दूसरे की आलोचना करते थे। हैदराबाद के एकीकरण और कश्मीर में संयुक्त राष्ट्र की मध्यस्थता के मुद्दों पर आपस में टकरा जाते थे। नेहरू ने 1950 में पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना द्वारा तिब्बत पर आक्रमण के बाद सहायता भेजने और गोवा से पुर्तगालियों को सैन्य बल द्वारा बाहर निकालने के बारे में Patel की सलाह को अस्वीकार कर दिया। जब नेहरू ने राजेंद्र प्रसाद पर 1950 में राजगोपालाचारी के पक्ष में भारत के पहले राष्ट्रपति बनने के लिए नामांकन अस्वीकार करने का दबाव डाला।
तो उन्होंने पार्टी को नाराज कर दिया, जिसे लगा कि नेहरू अपनी इच्छा थोपने का प्रयास कर रहे हैं। नेहरू ने पार्टी को जीतने में Patel की मदद मांगी, लेकिन Patel ने मना कर दिया और प्रसाद विधिवत चुने गए। नेहरू ने 1950 के कांग्रेस के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार पुरुषोत्तम दास टंडन का विरोध किया, जो एक रूढ़िवादी हिंदू नेता थे, और इसके बजाय जीवराम कृपलानी का समर्थन किया और टंडन के चुने जाने पर इस्तीफा देने की धमकी दी। Patel ने नेहरू के विचारों को खारिज कर दिया और गुजरात में टंडन का समर्थन किया, जहां कृपलानी को खुद उस राज्य से होने के बावजूद एक भी वोट नहीं मिला। Patel का मानना था कि नेहरू को यह समझना होगा कि उनकी इच्छा कांग्रेस के लिए कानून नहीं है। जनवरी 1948 में महात्मा गांधी की हत्या हिंदुत्व कार्यकर्ता नाथूराम गोडसे ने की थी। हत्या के बाद हिंदू राष्ट्रवादी संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के कई प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार किया गया और 4 फरवरी 1948 को Patel द्वारा संगठन पर प्रतिबंध लगा दिया गया। हत्या के संबंध में अदालती कार्यवाही के दौरान गोडसे ने दावा करना शुरू कर दिया कि उसने 1946 में संगठन छोड़ दिया था। Vallabhbhai Patel ने टिप्पणी की थी कि आरएसएस के लोगों ने गांधी की मृत्यु के बाद खुशी व्यक्त की और मिठाइयाँ बांटी। आरोपी आरएसएस नेताओं को भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने साजिश के आरोप से बरी कर दिया था। अगस्त 1948 में अपनी रिहाई के बाद गोलवलकर ने प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को आरएसएस पर प्रतिबंध हटाने के लिए लिखा। नेहरू के जवाब के बाद कि यह मामला गृह मंत्री की जिम्मेदारी है, गोलवलकर ने इस बारे में Vallabhbhai Patel से सलाह ली। Patel ने तब एक पूर्ण पूर्व शर्त की मांग की कि आरएसएस एक औपचारिक लिखित संविधान को अपनाए और इसे सार्वजनिक करे, जहां Patel ने आरएसएस से अपेक्षा की कि वह भारत के संविधान के प्रति अपनी वफादारी की प्रतिज्ञा करे, तिरंगे को भारत के राष्ट्रीय ध्वज के रूप में स्वीकार करे, संगठन के प्रमुख की शक्ति को परिभाषित करे, आंतरिक चुनाव कराकर संगठन को लोकतांत्रिक बनाए। गोलवलकर ने इस मांग के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन चलाया जिसके दौरान उन्हें फिर से जेल में डाल दिया गया। बाद में आरएसएस के लिए एक संविधान का मसौदा तैयार किया गया, जो हालांकि शुरू में Patel की किसी भी मांग को पूरा नहीं करता था। फिर से आंदोलन करने के असफल प्रयास के बाद अंततः आरएसएस के संविधान को Patel की इच्छा के अनुसार संशोधित किया गया। संगठन के प्रमुख के चयन की प्रक्रिया और पूर्व किशोरों के नामांकन को छोड़कर। हालांकि संगठन का आंतरिक लोकतंत्र जो इसके संविधान में लिखा गया था।
एक मृत पत्र बना रहा। 11 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को भारत सरकार ने एक विज्ञप्ति जारी करके आरएसएस पर प्रतिबंध हटा दिया, जिसमें कहा गया कि आरएसएस पर प्रतिबंध हटाने का निर्णय आरएसएस नेता गोलवलकर के उस वचन के मद्देनजर लिया गया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि आरएसएस के संविधान के प्रति समूह की निष्ठा और भारत के राष्ट्रीय ध्वज के प्रति स्वीकृति और सम्मान को आरएसएस के संविधान में अधिक स्पष्ट किया जाएगा, जिसे लोकतांत्रिक तरीके से तैयार किया जाना था। अपने जीवन के अंतिम वर्षों में Patel को संसद सदस्यों द्वारा सम्मानित किया गया। उन्हें नवंबर 1948 में नागपुर विश्वविद्यालय, इलाहाबाद विश्वविद्यालय और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय द्वारा मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया। इसके बाद फरवरी उन्नीस सौ उनचास में उस्मानिया विश्वविद्यालय और मार्च उन्नीस सौ उनचास में पंजाब विश्वविद्यालय से मानद डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। इससे पहले Patel को टाइम पत्रिका के जनवरी 1947 के अंक के कवर पेज पर छापा गया था। 29 मार्च उन्नीस सौ उनचास को अधिकारियों ने Patel, उनकी बेटी मणिबेन और पटियाला के महाराजा को दिल्ली से जयपुर ले जा रहे Royal Indian Air Force de Havilland Dove से रेडियो संपर्क खो दिया था। पायलट को अशांति के कारण कम ऊंचाई पर उड़ान भरने का आदेश दिया गया था। उड़ान के दौरान इंजन में बिजली की कमी के कारण पायलट को राजस्थान के एक रेगिस्तानी इलाके में आपातकालीन लैंडिंग करनी पड़ी। कम ऊंचाई पर विमान के उड़ने के कारण पायलट विमान के वीएचएफ रेडियो के साथ संकट कॉल भेजने में असमर्थ था। न ही वह अपने एचएफ उपकरण का उपयोग कर सकता था क्योंकि चालक दल के पास प्रशिक्षित सिग्नलर की कमी थी। सभी यात्रियों के सुरक्षित होने के बाद Patel और अन्य ने पास के एक गांव और स्थानीय अधिकारियों को ट्रैक किया। जब Patel दिल्ली लौटे तो हजारों कांग्रेसियों ने उनका जोरदार स्वागत किया। संसद में सांसदों ने Patel का लंबे समय तक खड़े होकर अभिवादन किया और आधे घंटे तक कार्यवाही रोक दी। उन्नीस सौ उनचास की गर्मियों में Patel का स्वास्थ्य तेजी से गिरता गया। बाद में उन्हें खून की खांसी होने लगी, जिसके बाद मणिबेन ने उनकी बैठकों और काम के घंटों को सीमित करना शुरू कर दिया और Patel की देखभाल के लिए एक व्यक्तिगत चिकित्सा स्टाफ की व्यवस्था की। पश्चिम बंगाल के तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉ बिधान चंद्र रॉय ने Patel को उनके आसन्न अंत के बारे में चुटकुले बनाते सुना और एक निजी बैठक में Patel ने अपने मंत्रिमंडल के सहयोगी एनवी गाडगिल के सामने स्पष्ट रूप से स्वीकार किया कि वह लंबे समय तक जीवित नहीं रहने वाले हैं।
दो नवंबर के बाद Patel की तबीयत खराब हो गई, जब वह बार बार बेहोश होने लगे और अपने बिस्तर तक ही सीमित रहे। उनकी हालत गंभीर होने के कारण उन्हें डॉ रॉय की सलाह पर 12 दिसंबर को बॉम्बे ले जाया गया। नेहरू, राजगोपालाचारी, राजेंद्र प्रसाद और मेनन सभी उन्हें दिल्ली हवाई अड्डे पर छोड़ने आए उन्हें इस तनाव से बचाने के लिए। विमान जुहू एरोड्रम पर उतरा, जहां मुख्यमंत्री बीजी खेर और मोरारजी देसाई उन्हें लेने के लिए बॉम्बे के गवर्नर की कार से मौजूद थे, जो वल्लभ भाई को बिड़ला हाउस ले गई। बड़े पैमाने पर दिल का दौरा, उनका दूसरा, से पीड़ित होने के बाद Patel का 15 दिसंबर 1950 को बॉम्बे के बिड़ला हाउस में निधन हो गया। एक अभूतपूर्व और अप्रतिम इशारे में उनकी मृत्यु के अगले दिन भारत के नागरिक और पुलिस सेवाओं के 1500 से अधिक अधिकारी दिल्ली में Patel के निवास पर शोक व्यक्त करने के लिए एकत्र हुए और भारत की सेवा में पूर्ण निष्ठा और निरंतर उत्साह की प्रतिज्ञा की। कई सरकारों और विश्व नेताओं ने Patel की मृत्यु पर शोक संदेश भेजे, जिनमें संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ट्रिगवे ले, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री लियाकत अली खान और यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली शामिल थे। Patel को श्रद्धांजलि देते हुए प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने एक सप्ताह के राष्ट्रीय शोक की घोषणा की। Patel का दाह संस्कार गिरगांव चौपाटी पर करने की योजना बनाई गई थी, लेकिन जब उनकी बेटी ने बताया कि उनकी इच्छा है कि उनका अंतिम संस्कार एक आम आदमी की तरह उसी स्थान पर किया जाए जहां उनकी पत्नी और भाई का पहले अंतिम संस्कार किया गया था, तो इसे बदलकर सोनापुर, अब मरीन लाइंस, कर दिया गया। बॉम्बे के सोनापुर में उनके दाह संस्कार में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, राजगोपालाचारी और राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद सहित 10 लाख लोगों की भीड़ शामिल हुई थी। Sardar Patel भारत में एक व्यापक रूप से प्रसिद्ध भारतीय स्वतंत्रता सेनानी होने के साथ साथ एक सम्मानित नेता भी हैं। Patel की मृत्यु के अगले दिन दिए गए अपने स्तवन में विदेश मंत्रालय के महासचिव गिरिजा शंकर वाजपेयी ने उन्हें एक महान देशभक्त, एक महान प्रशासक और एक महान व्यक्ति के रूप में श्रद्धांजलि दी। Sardar Vallabhbhai Patel तीनों थे, जो किसी भी ऐतिहासिक युग और किसी भी देश में एक दुर्लभ संयोजन था। वाजपेयी ने एक देशभक्त और एक प्रशासक के रूप में Patel की उपलब्धियों की सराहना की, विशेष रूप से स्वतंत्रता और विभाजन के बाद भारत की स्थिरता को सुरक्षित रखने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका। इतिहास में ऐसे कई उदाहरण हैं जब समाज की दो आधारशिलाओं स्थिरता और व्यवस्था पर ध्यान न देने के कारण स्वतंत्रता के फल बर्बाद हो गए।
विदेशी शासन के खिलाफ अपनी लड़ाई में क्रांतिकारी होने के बावजूद सरदार Patel अचानक या हिंसक परिवर्तन में विश्वास नहीं करते थे। क्रमिक विकास ही उनका आदर्श वाक्य था। और इसलिए हालांकि अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हाथ में आ गई और इसके साथ ही प्रशासन की भावना भी बदल गई, लेकिन सरकार की मशीनरी सुरक्षित रही। गृह मंत्री और राज्यों के मंत्री के रूप में सरदार के पास दोहरा काम था। पुराने भारत में प्रांतों के लिए शब्द के अच्छे अर्थों में रूढ़िवादी और भारतीय राज्यों में रचनात्मक। दोनों ही काम आसान नहीं थे। सौ साल तक सत्ता पर काबिज रहने वाले प्रशिक्षित कर्मियों की वापसी के कारण होने वाले संक्रमण के सामान्य तनावों के साथ साथ विभाजन का तनाव और उसके बाद हुई भारी मानवीय उथल-पुथल और पीड़ा भी जुड़ गई। हमारे नए राज्य का भाग्य उन खतरनाक महीनों के दौरान अधर में लटका हुआ था, जब लाखों लोग नई सीमाओं को पार करके ऐसी परिस्थितियों में चले गए, जो आज भी हमारी यादों में जीवंत हैं, वास्तव में बहुत ही जीवंत, और इसलिए उन्हें वर्णित करने की आवश्यकता नहीं है। कुछ उतार-चढ़ाव के बावजूद तराजू स्थिर रहा। यह न केवल लोगों के नेताओं में विश्वास के कारण था, बल्कि नए गृह मंत्री की दृढ़ इच्छाशक्ति और मजबूत हाथ के कारण भी था। Patel के जीवित परिवार में मणिबेन Patel अपने पिता की मृत्यु के बाद अपना शेष जीवन बॉम्बे में एक फ्लैट में रहीं। वह अक्सर Sardar Patel मेमोरियल ट्रस्ट के काम का नेतृत्व करती थी, जो प्रतिष्ठित वार्षिक Sardar Patel मेमोरियल व्याख्यान और अन्य धर्मार्थ संगठनों का आयोजन करता है। दह्याभाई Patel एक व्यवसायी थे, जिन्हें 1960 के दशक में लोकसभा, भारतीय संसद के निचले सदन, में सांसद के रूप में सेवा करने के लिए चुना गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में Patel को मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। 2014 में यह घोषणा की गई कि उनका जन्मदिन 31 अक्टूबर राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में जाना जाने वाला एक वार्षिक राष्ट्रीय उत्सव बन जाएगा। 2012 में Patel को आउटलुक India के महानतम भारतीय के सर्वेक्षण में तीसरा स्थान दिया गया था। करमसद में Patel का पारिवारिक घर उनकी याद में संरक्षित है। अहमदाबाद में Sardar Vallabhbhai Patel राष्ट्रीय स्मारक 1980 में मोती शाही महल में स्थापित किया गया था। इसमें एक संग्रहालय, चित्रों और ऐतिहासिक चित्रों की एक गैलरी और एक पुस्तकालय शामिल है, जिसमें Patel और उनके जीवन से जुड़े महत्वपूर्ण दस्तावेज और किताबें हैं। प्रदर्शनों में Patel के कई निजी सामान और उनके व्यक्तिगत और राजनीतिक जीवन के विभिन्न दौर के अवशेष शामिल हैं। भारत में कई सार्वजनिक संस्थानों का नाम Patel के नाम पर रखा गया है।
नर्मदा नदी घाटी में बांध, नहर और पनबिजली संयंत्र बनाने की एक बड़ी पहल, जिससे त्रिराज्य क्षेत्र को पीने का पानी और बिजली उपलब्ध कराई जा सके और कृषि उत्पादन को बढ़ाया जा सके, का नाम सरदार सरोवर रखा गया। सूरत में सरदार वल्लभभाई राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, सरदार Patel विश्वविद्यालय, सरदार Patel हाई स्कूल और सरदार Patel विद्यालय और मेरठ, यूपी में Sardar Vallabhbhai Patel कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का नाम भी Patel के नाम पर रखा गया है। भारत की राष्ट्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी का नाम भी उनके नाम पर रखा गया है। अहमदाबाद के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम उनके नाम पर रखा गया है। अहमदाबाद के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, जिसे मोटेरा स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है, का नाम भी उनके नाम पर रखा गया है। अहमदाबाद को घेरने वाली मुख्य बाहरी रिंग रोड का नाम एसपी रिंग रोड है। सरकारी अधिकारियों को प्रशिक्षण देने के लिए गुजरात सरकार की संस्था का नाम Sardar Patel institute of public administration है। राष्ट्रीय एकता दिवस भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया था और 2014 में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। इसका उद्देश्य Patel को श्रद्धांजलि देना है, जिन्होंने भारत को एकजुट रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यह हर साल 31 अक्टूबर को भारत गणराज्य के संस्थापक नेताओं में से एक Sardar Vallabhbhai Patel के जन्मदिन के वार्षिक स्मरणोत्सव के रूप में मनाया जाता है। भारत के गृह मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय एकता दिवस के लिए आधिकारिक बयान में कहा गया है कि राष्ट्रीय एकता दिवस हमारे देश की एकता, अखंडता और सुरक्षा के लिए वास्तविक और संभावित खतरों का सामना करने के लिए हमारे राष्ट्र की अंतर्निहित शक्ति और लचीलेपन की फिर से पुष्टि करने का अवसर प्रदान करेगा। राष्ट्रीय एकता दिवस Patel के जन्मदिन को इसलिए मनाता है क्योंकि भारत के गृह मंत्री के रूप में उनके कार्यकाल के दौरान उन्हें 1947 से उन्नीस सौ उनचास के बीच स्वतंत्रता अधिनियम 1947 द्वारा 550 से अधिक स्वतंत्र रियासतों को भारत में एकीकृत करने का श्रेय दिया जाता है। उन्हें भारत का बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी Patel को समर्पित एक स्मारक है, जो भारतीय राज्य गुजरात में नर्मदा बांध के सामने वडोदरा के पास साधु बेट से 3.2 किलोमीटर दूर स्थित है। 182 मीटर पाँच सौ सत्तानवे फीट की ऊंचाई पर यह दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, जो स्प्रिंग टेम्पल बुद्ध से चौवन मीटर अधिक है।
यह प्रतिमा और संबंधित संरचनाएं बीस हजार वर्ग मीटर में फैली हुई हैं और 12 किलोमीटर में फैली एक कृत्रिम झील से घिरी हुई हैं और इसकी अनुमानित लागत उनतीस आठ बिलियन रुपए है। इसका उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 अक्टूबर 2018 को Patel की जन्म की 143वीं वर्षगांठ पर किया था। मीटर में प्रतिमा की ऊंचाई गुजरात के कुल विधानसभा क्षेत्रों से मेल खाने के लिए चुनी गई है। तो यह थी Sardar Vallabhbhai Patel की जीवन की कहानी। ऐसी और कहानियों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।